पूर अज़ि आप लोग बॉलिवुड में अपना करियर बनाना चाहते हैं भले ही राइटर के तौर पर अक्टर के तौर पर डिरिक्टर फिल्मेकर डी ओ पी यह किसी भी प्रोफेशन में जाना चाहते हैं तो आज के फिल्मी फंडे में मैं आपको 5 पॉइंट ऐसा बनत मिलेगी कि अगया है कि अलो विल्म को फिल्मी फंडे जॉइंग फिल्म डॉट-कॉम मैं हूं आपका अपना विरेज राटोर दोस्तों मैं अपना पूरी तरह से ठान लिया है सोच लिया है कि आपको जो बॉलीवूड में अपना करियर बनाना है अपने आपको आता रहूंगा ताकि आप लोग आसानी से अपने करियर को समझ सकें और यहां पर कोशिश करें और सफल हूं करियर बनाने में आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंट्रेस्टिंग है लेकिन इससे आपको बहुत मदद मिलने वाली है इस वीडियो को आखिर तक देखेगा आप बॉलिवूड के किसी भी प्रोफेशन में जाना चाहते हैं बस इन पांच पॉइंट को अच्छे से समझ लीजिए जान लीजिए सैल्फ अनलाइज कर लीजिए और कोशिश शुरू कर दीजिए फिर देखिए आपको एक चीज कैसे क्लियर होती चली जाएगी तो ज्यादा यह है कि हम क्ब्लॉकेशन बाहर के लोगों से तो करना चाहते हैं पर खुद से नहीं कर पाते हैं तोड़ासा अजीब लग रहा है भिल्कूल मे पर जितने भी लोग आते हैं मैं उनसे पूछत, आप क्या बनना चाहते हैं तो बोलते हैं मैं एक्टर में earning opportunities भी बहुत अच्छे अच्छे हैं तो पहरे मैं यही बोलूगा कि पहला point clear कीजिए कि आपको क्या बनना है सिर्फ इसलिए तो आप actor नहीं बनना चाहते हैं कि उसमें बड़ा glamour है आपने देखा है कि उनकी बड़ी respect होती है अगर ऐसा है तो दुबारा सवाल किजी क्या वागई आप actor बनके फिल्म इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि रैटिंग भी करते हैं सिंग भी करते हैं तो यह तीनों प्रोफेशन को या जो भी आपका प्रोफेशन है उसको थोड़ा सा अपने आसपास लोगों को करके दिखाई अगर आप फिल्में करें तो कोई short film बना के दिखाई देखिए उनका reaction क्या रहा है उससे आपको समझ मे लाना है यह क्लीर कर लिजिए नमबर टु है कि आप एनलाइज कीजिए कि आपकी capability क्या क्या है मालीजिए आपने तैया कर लिए है कि आपको एक्टर बनना या फिल्मेकर बनना तो ऐसे प्रोफेशनल परसन आपकी capability क्या है क्या आप वागई actor की तरह किसी के भी सामने अपने comfortable zone में रहकर act करते हैं और mobile से record कर लेते हैं तो उसको माप दंड बहुत ज़्यादा मत मान लेगा जब तक आप फिल के सामने या कुछ लोगों के सामने एक्ट नहीं करेंगे तब तक यह clear नहीं हो सकता तो आप अपनी capability देखिए as an actor वाकई आप इतना जानते हैं acting के प प्रोफेशनल में जाने में आपको professionally उसके लिए qualified होना पड़ेगा qualified होने से मतलब यह नहीं कि कोई degree कर लीजिए या कोई पढ़ाई कर लीजिए लेकिन उसके basic तो सीखिए अगर आपको रैटर बनना है तो आपको मालूम होना चाहिए कि कैसे budget बनाए जाता है कैसे schedule बनाए करना शुरू करना है यहां से आपको सीखना शुरू करना है जैसे ही आप analyze कर लेंगे कि अभी मेरा level क्या है तो आप यह कर पाएंगे आपको achieve क्या क्या करना है अगर इस profession में प्रोफेशनली जाना है तो तो नंबर वन आपने देख लिया कि क्या बनना चाहते है नंबर मुंबई आना पड़ेगा तो इसको आप करेंगे कैसे आप उसके लिए क्या क्या पता होना चाहिए आपको मुंबई फिल्म इंडिस्टी के सिस्टम मालब होना चाहिए आप यह कर सकते हैं कि जो भी हैं वह आप लोगों के लिए हैं आप उनको अच्छे से देखें अपने प्रोफेशन के बारे में हर तरीकी प्लेइस अलग अलग अविलेबल है अगर आप एक्टर बनना चाहते हैं तो एक्टिंग अडवाइज है और आप जाना चाहते हैं पहले उसको अच्छे से देख के समझें अपने शहर में रहते हुए ही क्योंकि मुंबई आते ही आपके बहुत सारे खर्चे शिरू हो जाएंगे तो मैं चाहता हूँ कि बेसिक नॉलेज भारत के कौने कौने में मैं ऐसी पहुचा जूँ कि आप अपने करियर को जैसी सोचे हैं और उसके बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं समझना चाहते हैं तो जाइन फॉन्स के चैनल पर आपको वह मिल जाएं तो प्लीज इन प्लेलिस को देखीगा जिससे आपको बहुत हैल्प होगे अब नमबर जो फॉर है वह भी बहुत इंपर्टन है इस फार्मॉला में जितने भी फाइप वाइप वाइंट है इसकी बहुत अच्छे समझे आ नमबर फॉर यह है कि आप अब इस रास्ते को बनाएंगे कैसे कैसे अचीव करेंगे कैसे बन जाएंगे तो आपको बहुत सारी चीजा आपको एक पास कितना वजट है मैं कैसा समय दे सकता हूँ बजट के हिसाब से आप क्या होगा यह देख पाएंगे कि आपको कहा रहना शुरू करना है वहां पर क कैसे रहेंगे तो इन सब चीजों को देखिए कि आपकी फैनेशल केपेविलिटी क्या है आपको अधर उस प्रॉफेशन के बारे में कुछ सीखना है समझना है कोई क्लास करने कोई कोर्स करने वह कर लीजिए क्योंकि यही रास्ता बनने वाला है कि सिस्टम क्या है और आप है जब आप लोगों की रिक्वार्मेंट को पूरा करेंगे तभी कोई आपको हायर करने वाला है तो अपने अप्रॉफेशन से लेट जैसे अकर आपको मालेशन में जाना है तो क्या में को किसी को आस्ट करना पड़ेगा तो कैसे करूंगा कैसे पता करूंगा चूँकि और आपको जाना है उसके बारे में पूरा पता कर लेजिए कि मुझे फंड्स कितने लग जाएंगे वहां कहां रहुँगा में को और क्या क्या तैयारी कर दीए प्रॉफिशन्स लिए अगर कुछ सीखना है तो सीख लीजिए वहां जाकर सीखना तो उसके पहले से पता कर लि पाजना भी बहुत असान है लेकिए आप किसी भी और करियर में जाते हैं मालगी आप एमबीए कर रहे हैं या फिर आप इंजिलिंग कर रहे हैं तो आपको मालब होता है मुझे 4-5 साल पढ़ाई करनी है उसके बाद मैं फिर ट्राई करूँगा उसके आप मुझे कुछ कि यह लोग कैसे है कहां पर काम होता है इसा यह भी आपको निकल गए नहीं हूए जब और दो साल दिन मां फॉरन अपने आपको एनलाइज कीजिए मुझे एक साल हो गया फिल्म इंडस्ट्री में आई मुझे काम क्यों नहीं मिल ला है क्या कभी है मुझे उस पे रोज काम करना शुरू कीजिए नहीं तो होगा क्या चार-पांस साल निकल जाएंगे फिर आपको स यार खड़ा मुना पड़ेगा तो अगर ज्यादा समय निकल रहा हो या जो लोग वीडियो देख रहे हैं बाइदिवंगो काफी टाइम हो गया आयो तो प्लीज कैलकुलेट करें कि आप जो कोशिश कर रहे हैं उसमें कमी कहा रह रही क्या चीज चूट रही है या तो आप आप सही समय पर सही जगे नहीं जा रहे या आपका तरीगा गलत है या आपको लगता है कि आप प्रोफेशनली बिल्कुल वेल एकिवड हैं लेकिन अभी आपके टैलेंट में कुछ तराशना बाकी है कुछ पॉलिश करना बाकी है तो प्लीज अपने आपको एनलाइज लिए कि आप लोगों को हम लोग अवेर करें मोटिवेट करें गाइड करें आपको सिखाएं समझाएं कि इंडस्ट्री वर कैसे करती है ताकि आपका समय कम से कम लगे और आपको अपरश्रटी जाद से जादा मिलें आप लोग जिस तरह से वीडियो को पसंद कर रहे हैं श अच्छा लगेगा कि ठीक है आपको मेरे काम पसंद आ रहा है वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आखिर में एक बात बस याद रखेगा कभी भी अपने एगों को इतना आगमत बढ़ाईगा कि आर्यार मुझे काम नहीं मिला तो लोग क्या कहेंगे या मुझे काम मिलना ही चा और उसके लिए आपकी तैयारी क्या-क्या है और आप क्या-क्या तैयारी करना चाहते हैं मुझे कमेंट बाक्स में बताईएगा जिसको जो कोश्चन पूछन वोगी पूछ ले क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हर कमेंट का आंसर मैं परसनली देता हूँ कभी-कभी रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए, all the very best.